सो, अब बढ़ते हैं नेशनल इनकम अकाउंट्स की तरफ कि किस तरीके से एक जो कंट्री है उसके अंदर जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है उसको किस तरीके से मेज़र करें। अब from the micro point of view अगर आपने किसी एक इंडिविजुअल घर की सपोज इनकम को फाइंड आउट करना है तो that is quite simple. You just add the income of all the individuals who are living in a particular home, तो आप एक घर की इनकम को फाइंड आउट कर लेते हैं। अब जो नेशनल लेवल के ऊपर जो कॉन्सेप्ट्स हैं या मैक्रो लेवल के ऊपर कॉन्सेप्ट्स हैं, उनमें से एक कॉन्सेप्ट जो है इसको डिस्कस करते हैं, that is gross national product. अब थोड़ा सा डिफरेंस होगा इनकम और प्रोडक्ट में, वो मैं आगे चल के बता दूंगा। जैसे ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को भी इक्वल कह देते हैं ग्रॉस नेशनल इनकम के, जो हम लोगों ने मैंने अभी एग्जांपल दी है माइक्रो पॉइंट ऑफ व्यू से। तो let's learn first what is gross national product. Gross national product basically किसी भी कंट्री के अंदर जितनी भी कमोडिटीज़ प्रोड्यूस होती हैं सपोज, उन सब की जो मार्केट वैल्यू है उसको जब आप ऐड कर लेते हैं, जितनी भी कमोडिटीज़ आपकी प्रोडक्शन हो रही है एक कंट्री के अंदर, तो उनकी मार्केट वैल्यूज़ को जब आप लेते हैं तो उसको आप जीएनपी का नाम देते हैं। तो इसमें इंटरेस्टिंगली जैसे फॉर एग्जांपल पाकिस्तान ने दो चीज़ें प्रोड्यूस की हैं, सपोज दस जो हैं वो पेन प्रोड्यूस कर लिए, टेन पेन्स, और पांच जो हैं वो कॉपीज़ प्रोड्यूस कर ली, और हर पेन की प्राइस सपोज एक जैसे हैं, तो एक पेन की प्राइस जो है वो टेन है, और जो पांच कॉपीज़ बनाई हैं उनकी प्राइस भी सपोज उनकी प्राइस टू है। तो पेन जो है वो दस बने और दस ही उनकी प्राइस है। तो अगर आप इन दस पेन्स की मार्केट प्राइस की बात करें तो that is hundred. एक पेन अगर टेन रुपीज़ का है तो टेन पेन्स आपके पास हंड्रेड रुपीज़ के हो जाएंगे। प्लस आपके पास सेकंड कमोडिटी, क्योंकि हमने अभी यही अज्यूम किया है कि आपके पास सिर्फ दो चीज़ें बन रही हैं पाकिस्तान के अंदर, सेकंड वन वॉज कॉपीज़, तो हम ये कहते हैं नोट पैड जिसे बात करते हैं कि वो पांच प्रोड्यूस हुई हैं और एक की जो है वो मार्केट वैल्यू है that is, या एक की प्राइस जो है सपोज वो है टू है, तो उनकी मार्केट वैल्यू ओवरऑल नोटबुक्स की कितनी बन जाएगी आपके पास five into two that is ten. तो हंड्रेड रुपीज़ के पेन एंड टेन रुपीज़ की जो है वो नोटबुक्स, तो वन टेन आपके पास सपोज जीडीपी बन गए, जीएनपी बन गया। तो ये बड़ी सिंपल सी बेसिक सी एग्जांपल दी है। अब ऐसा नहीं होगा कि आपके पास जस्ट टू कमोडिटीज़ होंगी, आपके पास बेशुमार कमोडिटीज़ आपके किसी एक मुल्क के अंदर प्रोड्यूस हो रही होती हैं। अब उस पर्टिकुलर प्रोडक्शन के अंदर आपके पास लैपटॉप्स आ सकते हैं, आपके पास सपोज कैमराज आ सकते हैं, आपके पास ब्रेड आ सकती है, सपोज राइस आ गए, आपके पास टेक्नोलॉजिकल गुड्स सारी आ गई। तो तमाम जो है वो आपके पास जो प्रोडक्शन होती है उन सब की मार्केट वैल्यू अगर ले ली जाए तो वो आपके पास ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट बनती है। अब थोड़ा सा जो अब इन चीज़ों की प्रोडक्शन की अगर बात करें तो इकोनॉमिक्स का बेसिक कॉन्सेप्ट जो फर्स्ट एंट्रेंट लेवल के स्टूडेंट को बताया जाता है that is factor of production. अब कोई भी चीज़ आपके पास जो है वो फैक्टर प्रोडक्शन के बगैर प्रोड्यूस नहीं हो सकती। तो ये बड़ा लिंक्ड है इसकी मार्केट वैल्यू जीएनपी की और फैक्टर प्रोडक्शन की इनकम की। जैसे लैंड की इनकम जो है वो रेंट होती है, लेबर की इनकम सपोज वेजेस होती हैं, और ये बाकी फैक्टर प्रोडक्शन के साथ। तो ये थोड़ा सा आगे चल के पढ़ेंगे कॉन्सेप्ट, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो आपके पास कंजम्पशन है वो एज अ जो स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स जो है जब हम पढ़ते हैं तो इकोनॉम इकोनॉमिस्ट ने हमें एक गाइडलाइंस दे दी हैं कि किस तरीके से आप अपनी जो इनकम है या प्रोडक्शन है आपकी मुल्क की, उसको किस तरीके से आप डिवाइड करवाते हैं। तो चार बेसिक कंपोनेंट लिए जाते हैं जीएनपी के और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है नॉर्मली वाई के साथ। सबसे पहला कंपोनेंट लिया जाता है कंजम्पशन का। अब कंजम्पशन से मुराद क्या है? अब जब हम एज ए प्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं या ओवरऑल जो सोसाइटी की बात करते हैं तो इसके अंदर इंडिविजुअल्स रहते हैं, उनका काम या उनकी बेसिक नीड्स होती हैं, कुछ कुछ लग्जरियस आइटम के ऊपर एक्सपेंडिचर करते हैं। और सपोज़ यहाँ पे सिर्फ हम कंजम्पशन वाले पार्ट के अंदर वही कंजम्पशन लेंगे जो इंडिविजुअल जो हैं वो अपने लिए यूज़ करते हैं। जैसे मैं एक इंडिविजुअल हूँ या मेरी तरह के और लोग हैं सपोज़, तो वो सपोज़ फूड के ऊपर पैसे खर्च करते हैं, तो वो इस कंजम्पशन में आपके पास पार्ट बन जाएगा। देन आपके पास सपोज़ मैं गाड़ी यूज़ करता हूँ तो उसके लिए पेट्रोल यूज़ करता हूँ। देन मैंने क्लोथिंग के लिए कपड़े ख़रीदने हैं तो उसके लिए कंजम्पशन करता हूँ। मैं सपोज़ सैर तफरी के लिए जाता हूँ, एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए मैं सपोज़ मूवीज़ देखता हूँ या कुछ भी ऐसी चीज़ जो मैं करता हूँ। तो ये सारी जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो जो डोमेस्टिकली मैं कर रहा हूँ, जो एक कंट्री के रेजिडेंट्स हैं वो करते हैं, जब उन सब की कंजम्पशन को ऐड कर लिया जाए तो that is the first part, that is consumption. अब ज़रूरी नहीं कि कंजम्पशन इंडिविजुअल्स जो हैं वो कंज्यूमेबल गुड्स के ऊपर ही करें। जैसे सपोज़ मैं एक इंडिविजुअल हूँ एंड then uh, मुझे जो है वो uh, मेरे पास पैसे बचते हैं या uh, मैं उन पैसों का क्या करूँगा, मैं सपोज़ उनके लिए इन्वेस्टमेंट करता हूँ, मैं एक छोटी सी फैक्ट्री लगा लेता हूँ या मैं कुछ भी ऐसी कोई चीज़ करता हूँ जिससे मैं मज़ीद प्रोडक्शन कर रहा हूँ। अब यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल दी है फैक्ट्री की, इसके अंदर बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। मैंने उस जो अपनी इनकम का कंजम्पशन वाला पार्ट कर लिया, अपने बेसिक जो नीड्स हैं या जो जिस तरह भी है, बाकी मैंने इन्वेस्टमेंट के लिए कर दिया। अब मैं एज अ कंज्यूमर भी कर रहा हूँ, मैं सपोज़ एक काम भी करता हूँ और उसके अलावा भी इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, लेकिन बहुत से लोग आपको ऐसे नज़र आएंगे जो फुल टाइम जो अपना काम ही प्रोडक्शन करते हैं या इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें देख रहे होते हैं। जैसे सपोज एक फैक्ट्री ऑनर है तो वो भी कंजम्पशन कर रहा है, लेकिन वो कंजम्पशन की जो टाइप है वो बेसिकली इन्वेस्टमेंट कर रहा है। Consumption in the sense economics ये कहती है कि आप जब पैसे कंज्यूम कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, that is your consumption. अब कंजम्पशन के नाम मुख्तलिफ हैं। अगर आप सिंपल कंजम्पशन की बात करेंगे तो आप जब भी कंजम्पशन का वर्ड आएगा सिंपल का, ख़ास तौर पे मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर, तो that means आप इंडिविजुअल्स की कंजम्पशन की बात कर रहे हैं। जब आप जो नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट है तो आप उस कंजम्पशन की बात कर रहे हैं जो उन चीज़ों के ऊपर हो रही है जिससे मज़ीद फ्यूचर में चीज़ें प्रोड्यूस होंगी। आप कंजम्पशन कर रहे हैं उन चीज़ों के ऊपर जो फ्यूचर में कुछ चीज़ें प्रोड्यूस करेंगे। जैसे फ़र्ज़ किया एक बंदा है, वो नया प्लांट लेता है कपड़े बनाने का, कोई इक्विपमेंट लेता है किसी चीज़ की प्रोडक्शन के अंदर जो यूज़ हो रहा है, तो उसने पैसे खर्च करके वो चीज़ ली, लेकिन क्या है कि वो चीज़ इनफैक्ट ली इसलिए कि ताकि वो फ्यूचर में उससे चीज़ें बना सके। अब यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट एक कॉन्सेप्ट है, उसकी तरफ हम चलते हैं, क्योंकि नॉर्मली जो इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट नहीं होते। इन्वेस्टमेंट से मुराद वो सिर्फ पैसे जो हैं वो हम बाज़ औक़ात शेयर्स ख़रीद लेते हैं किसी चीज़ के या फॉरेन करेंसी ख़रीद लेते हैं या कुछ भी ऐसा है, तो वो फ़िलहाल यहाँ पे हम बात नहीं करेंगे, वो इन्वेस्टमेंट नहीं है। इन्वेस्टमेंट से मुराद सिर्फ वो चीज़ है जो फ्यूचर के अंदर आपको कोई ना कोई रिटर्न देगी और आप उसके सपोज़ कोई फिज़िकल फॉर्म के अंदर इक्विपमेंट की बात कर सकते हैं या फ्यूचर प्रोडक्शन के अंदर किसी चीज़ की बात कर सकते हैं। नेक्स्ट है गवर्नमेंट परचेजेस। गवर्नमेंट परचेजेस से मुराद आपके पास गवर्नमेंट की स्पेंडिंग है। गवर्नमेंट जो है वो स्पेंड करती है हॉस्पिटल्स के ऊपर। सपोज स्टेट ओन्ड हॉस्पिटल हैं, we are living in Pakistan, so we can see a lot of hospitals that are state owned hospitals. तो उनकी जो वर्किंग है for that purpose government need funds, तो वहाँ पे गवर्नमेंट खर्चा करती है। इसी तरीके से पब्लिक पार्क्स को पार्क्स को देख लें, वहाँ पे भी स्पेंडिंग्स होती हैं। Then state जो है वो स्पेंड करती है आपकी सिक्योरिटी के लिए। सपोज पुलिस के ऊपर पैसे जो हैं वो ख़र्च होते हैं, बजट के अंदर रखे जाते हैं, तो वो भी गवर्नमेंट स्पेंडिंग्स हैं। Then आपके पास नेशनल बाउंड्रीज़ को जो हम डिफेंड करते हैं थ्रू आर्मी, तो उसके ऊपर भी हम पैसे देते हैं, तो वो भी हमारी स्पेंडिंग्स की फॉर्म के अंदर आती हैं। वो गवर्नमेंट की स्पेंडिंग्स हैं या उसे आप गवर्नमेंट परचेजेस भी कह सकते हैं। तो उसके जैसे एक इंडिविजुअल है जब खर्च करता है तो उसके रिवॉर्ड में उसको या तो गुड मिलती है या सर्विस मिलती है। तो गवर्नमेंट भी उन चीज़ों के ऊपर ही पैसे खर्च करेगी, वो पर गवर्नमेंट परचेजेस ही कहलाएंगी जिसके रिवॉर्ड में गवर्नमेंट को या तो गुड मिलती है इन रिटर्न या सर्विसेज मिलती हैं इन रिटर्न। अब जैसे एक ऐसी परचेजेस भी होती हैं जो गवर्नमेंट करती तो है लेकिन वो यहाँ पे शो नहीं होती, जैसे ट्रांसफ़र पेमेंट्स हैं। अभी अब अगर आप देखें प्रेजेंट कंडीशन के अंदर पाकिस्तान के अंदर आपके पास in 2019 and 2020 I guess Ehsaas programme launch हुआ था, तो वहाँ पे लोगों को ड्यूरिंग कोविड पाकिस्तान के अंदर uh, सब इंडिविजुअल्स को जो uh, जिनके पास जॉब्स नहीं थी बारह बारह हज़ार रुपया दिया गया, तो that was transfer payments. अब ये क्योंकि गवर्नमेंट परचेजेस में इस वजह से नहीं आ रही क्योंकि गवर्नमेंट को इसके इसके बदले कुछ आप दे नहीं रहे। सपोज आप कोविड के दरमियान गवर्नमेंट ने आपको दिया, पैसा दिया, खर्चे खर्चे किए आपके ऊपर, लेकिन आपने उसके रिवॉर्ड में गवर्नमेंट को कुछ नहीं दिया, तो that will not come under है under the head of government purchases. Last is net exports, current account balance की हम बात करेंगे। ये सपोज आगे एक दो स्लाइड्स के अंदर हम लोग इसको कंप्रीहेंसिवली डिस्कस करेंगे कि नेट एक्सपोर्ट्स क्या चीज़ होती है। अभी तक सिर्फ ये देख लें कि एक्सपोर्ट्स को जब आप माइनस करते हैं इंपोर्ट्स हो, that will become net exports. तो ये भी अखराजात होते हैं जो मुल्क के लोग डोमेस्टिकली भी करते हैं सपोज परचेजेस, फिर कुछ इंटरनेशनल परचेजेस होती हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं, तो उसके ऊपर भी हमारा ख़र्चा होता है।
तो ये तीन चार किस्म के अखराजात होते हैं जो मुल्क के लोग गवर्नमेंट मिल के करती है। देन इस चीज़ की जो डिवाइड किया गया इसके पीछे लॉजिक ये थी कि आपके पास जो पॉलिसीज़ हैं वो इनके अकॉर्डिंग फिर बनाई जाती हैं। सपोज़ आपकी कंजम्पशन में अगर कोई मसला आ रहा है तो उससे रिलेटेड इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं। गवर्नमेंट परचेजेस कम हैं या ज़्यादा हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई जाती हैं। आइदर फिर ये इकोनॉमिस्ट ये देखते हैं या पॉलिसी मेकर ये देखते हैं कहीं पे इन्वेस्टमेंट वाली साइड पे इशू तो नहीं आ रहा, या जो आपके पास नेट एक्सपोर्ट्स हैं उसकी वजह से तो नहीं आपकी इकॉनमी के ऊपर नेगेटिव इफेक्ट्स आ रहे। तो ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि किस सेक्शन में क्या इशू है, आपके पास इस जीएनपी की इस तरीके से डिवीजन की गई है।